नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube channel Targetwithvikash में आपका स्वागत है। यहाँ पे UPSI भर्ती में महाधांधली चल रही, कठिन परिश्रम वालों के साथ हुआ फ्रॉड। यहाँ पे पूरी खबर हम आपको बताएँगे। 156, 155, 160 कैसे संभव हो सकते हैं क्वेश्चन, पेपर रद्द होना चाहिए या फिर नहीं, नई परीक्षा तिथि की मांग कौन कर रहा है, यह बात सही है या गलत, योग्य बच्चों के साथ में पूरे सिस्टम की साजिश। यहाँ पे एक पूरी अपडेट हम आपको बताएँगे कि जो अभी आपका एग्जाम हुआ है UPSI भर्ती का, तो इसमें जो नंबर मिल रहे हैं, हमने आपको बता दिया कि 156, 155, 160 मिल रहे हैं, ऐसे क्वेश्चन सही मिल रहे हैं। तो ये क्या बात कितने लोगों के मिल रहे हैं, ये भी पूरा सर्वे किया जाएगा, उसके बाद में बताया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे जो न्यूज़पेपर में कटिंग निकल रही है कि दरोगा भर्ती निरस्त होगी, पेपर, पेपर अब हो पाया है और निरस्त पहले होने जा रही है, मतलब कि वैकेंसी निकलेंगी नहीं और निकलेंगी तो निरस्त होंगी, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, पेपर रद्द नहीं होगा और जो नई परीक्षा तिथि है वो भी नहीं मिलेगी। आपके साथ निर्णय किया जाएगा कि जो बच्चों ने परिश्रम करके अपना पेपर दिया है उनके साथ में कुछ भी गलत नहीं हो पाएगा। ठीक है, वो कैसे होगा हम आपको यहाँ बताने वाले हैं। यहाँ पे हम आपको बता दें कि अभी आपका जो एग्जाम हुआ था UPSI का, ठीक है, उसमें कई छात्रों के इस, इस टाइप के नंबर आ क्वेश्चन सही हो रहे हैं। ठीक है, लेकिन अब क्या होगा, इसमें यहाँ पे पूरा सर्वे किया जा रहा है और जिस लोग जितने छात्रों के इस टाइप के नंबर आएँगे उनका पेपर मतलब उनका रिजल्ट जो आएगा वो उस पे मतलब जो गवर्नमेंट है वो कुछ निर्णय लेगी। ठीक है, लेकिन जिन लोगों ने अपना कठिन परिश्रम करके सही से पेपर दिया है तो वो लोग रेस करना स्टार्ट कर दें। वो ये ना सोचे कि अब पेपर रद्द हो जाएगा, नई परीक्षा तिथि मिलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि इनके सिर पे क्या है, इलेक्शन चल रहा है, इलेक्शन होने वाला है अभी, तो भर्ती तो निकालते नहीं है और जो निकाली वो भी रद्द कर देंगे, तो ये सोच सकते हैं कि इनकी सरकार का क्या होगा। ठीक है, और जितने छात्राओं के इस टाइप से 150 प्लस नंबर आ रहे हैं वो सभी छात्र कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ठीक है, यहाँ पे गवर्नमेंट पूरा निर्णय लेगी, आप लोग परेशान ना हो और अपनी जो दौड़ है वो करना स्टार्ट कर दें। जिसके जनरल में, जिसके जनरल में नंबर क्या मिल रहे हैं हम आपको बता दें, जिसके जनरल में नंबर आ रहे हैं, क्वेश्चन सही हो रहे हैं one five one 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 hundred five से, मतलब 105 से दो तीन ऊपर हो सकते हैं नंबर, लेकिन 105 से जिसके क्वेश्चन सही ऊपर हो रहे हैं वो लोग अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि टाइम बहुत कम बचेगा। अपनी दौड़ स्टार्ट करिए, क्योंकि आंसर की देख सकते हैं आप कितनी जल्द आंसर की जारी की गई थी। उसके बाद में आप कट ऑफ हमने बता दिया है कि जनरल, जनरल की 105 से 110 जिसके नाम क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो लोग दौड़ करना स्टार्ट कर दें।
आपको पूरी category wise general, OBC, SC, ST की कट ऑफ़ में फाइनली आपको शाम तक प्रोवाइड करा दूँगा, जिससे कि जितने छात्राओं के छात्र के माइंड में अभी भी कंफ्यूजन बना है कि क्या कट ऑफ़ जा सकती है, वो आपका दूर कर देंगे और सेफ़ स्कोर बता देंगे। आप अपना सेफ़ स्कोर देख लीजिएगा और अपनी दौड़ स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि रेस ऐसी चीज़ है जो फ़िज़िकल आपका होगा वो एक दिन में से हो नहीं हो पाता है, क्योंकि आपने मेहनत कर ली है, आपने मेहनत की और पेपर दे कर आए हैं, तो आप टेंशन मत लीजिए कि पेपर रद्द होगा। आप दौड़ चालू करिए, आपके साथ में निर्णय होगा, गवर्नमेंट साथ निर्णय करेगी, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, क्योंकि बहुत सारे छात्र के माइंड में अभी भी कंफ्यूजन बना है कि पेपर रद्द हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। उन लोगों को माइंड से ये सब बातें निकल जाएँ, ठीक है, और वो अपनी दौड़ करना स्टार्ट कर दें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।